Hello friends, welcome back to our channel knowledge of stock market. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कल हम निफ्टी और BANKNIFTY में क्या strategy बना सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे channel knowledge of stock market को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको इस टाइप का बटन दिख रहा होगा, प्लीज़ इसे दबा दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको आने वाले सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि हम कल अब क्या strategy बना सकते हैं निफ्टी और BANKNIFTY में। तो जैसा कि हम आ गए हैं अपना निफ्टी के चार्ट पर, वन डे के टाइम फ्रेम पे ओपन है। जैसा कि आप देख रहे हो कि आज एक काफ़ी अच्छा खासा मूव गैप डाउन ओपनिंग के बाद उसकी रिकवरी काफ़ी अच्छी हुई और शार्प अप साइड की ओर मूव मिला है। यहाँ देखने को मिला है कि बुल्स थोड़ा एक्टिव हुए हैं, बट इसका मतलब ये नहीं कि यहाँ से ट्रेंड रिवर्सल हो चुका है, क्योंकि आप देखोगे आर एस आई, तो आर एस आई अभी भी डाउन साइड का ट्रिगर इंडिकेटर कर रहा है। ये जब तक ये ट्रेंड लाइन को फॉलो कर रहा है, इसके ऊपर नहीं आता तो हमें रिवर्सल का साइन नहीं दिखेगा। तो ये तो वन डे टाइम फ्रेम पे, हम इसको थोड़ा वन आवर्स के टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं, थोड़ा और छोटे टाइम फ्रेम पे, तो हमें कंफर्मेशन मिलेगा। तो जैसे कि आप देख सकते हो एक गैप डाउन ओपनिंग हुई, नीचे भी गया मार्केट, बट उसके बाद एक अच्छी खासी रिकवरी हमें यहाँ पे देखने की मिली। पर अब हमें यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है, इस पॉइंट पे आप देख रहे होगे कि दोबारा से रिजेक्शन मिल रहा है, राइट। इस पॉइंट से हमें दोबारा से, क्यों? क्योंकि ये इस ट्रेंड लाइन के पास आ रहा है। आप देख सकते हो ये ट्रेंड लाइन काफ़ी टाइम से फॉलो हो रही है, इसी के इर्द गिर्द स्टॉक घूमता हुआ जा रहा है। तो हम strategy, हम अधिक जहाँ तक हो हम कल की डेट में शॉर्ट कवरिंग, शॉर्ट करने की strategy बनाएंगे। तो हम इसको थोड़ा पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं हम कल क्या कर सकते हैं। जैसे कि मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था कि मार्केट अगर साइडवेज खुलता है, इसी एरिया में सस्टेंस करता है, तो आप एक अप साइड का मूव देख सकते हो। बट मार्केट यहाँ पर गैप डाउन खुला और यहाँ पर एक छोटा सा रेजिस्टेंस जनरेट किया। पहली कैंडल यहीं क्लोज हुई, दूसरी कैंडल यहाँ पर क्लोज हुई, मतलब दिख रहा था कि यहाँ पे छोटा सा रेजिस्टेंस है। अब ये फर्स्ट कैंडल हो गई, कई लोगों ने यहाँ ट्रेड नहीं ले पाए होंगे, ठीक है। यहाँ से रेजिस्टेंस लिया, फिर उसके बाद नीचे गया। अब जब यहाँ पे ये ब्रेक हुआ और दूसरी बार रीटेस्टिंग की, तो आप देख सकते हैं इस पोजीशन पे ट्रेड ली हुई कई लोगों ने, क्योंकि नीचे आने के बाद यहाँ पर एक रजिस्टेंस सपोर्ट जनरेट कर रहा था, वो एक कई ढेर सारी पिनबार कैंडल्स दे रहा था। तो यहाँ से काफ़ी अच्छा खासा छोटा स्टॉप लॉस रख के और लोगों ने अपसाइड की ओर प्रॉफिट बनाया होगा। हम आगे देख लेते हैं क्या कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो है बीच मझधार में फंसा हुआ है, ठीक है। हमें यहाँ पर ग्रीन कैंडल देखने को तो मिल रही है, पर कंफर्मेशन नहीं कि ऊपर जाएगा। तो अभी हम देखेंगे कि यहाँ पर दोबारा से एक यहाँ पे ट्रेंड लाइन ड्रॉ हो रही है जिसको ये फॉलो कर रहा है। यहाँ पर भी उसका सपोर्ट लिया, यहाँ लिया, देन यहाँ पर भी सपोर्ट ले रहा है। अब अगर कल की डेट में मार्केट साइडवेज ही खुलता है, अगर गैप अप खुल गया, गैप डाउन खुल गया, तो फिर हमें करंट टाइम पे strategy बनानी होगी। और अगर साइडवेज खुलता है तो हम दोबारा से एक अप ट्रेंड की ट्रेड ले सकते हैं। वो कैसे ले सकते हैं? एक छोटा सा स्टॉप लॉस रख के। आप देखोगे अगर साइडवेज खुलता है, दोबारा से ग्रीन कैंडल देता है, हमें अप साइड का सिग्नल देता है, तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस रख के आप इस एरिया पे कहीं अपनी अच्छी खासी ट्रेड ले सकते हो बुल साइड के लिए। कुछ इस तरीके से आप अपनी ट्रेड कल के लिए प्लान कर सकते हो अप मोमेंटम के लिए। अब डाउन साइड हमें करना हो तो शॉर्ट सेलिंग करनी हो तो शॉर्ट सेलिंग के लिए ये पहले ट्रेंड लाइन ब्रेक होने के बाद, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, ये ट्रेंड लाइन ब्रेक होने के बाद इस सपोर्ट को भी ब्रेक करेगा, इस सपोर्ट को ब्रेक करके देन रीटेस्ट करेगा, तब हम कल की डेट में दोबारा से शॉर्ट कर सकते हैं। इसको यहाँ से सब ब्रेक करें, देन यहाँ रीटेस्ट करें, उसके बाद हम शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं, क्योंकि मार्केट में अभी भी बियरिश मोड ही है, अप साइड का कोई ज़्यादा सिग्नल नहीं मिला है, तो हम शॉर्ट सेलिंग पे ज़्यादा ध्यान देंगे। तो मैंने आपको बता दिया कि अप साइड की ट्रेड लेना हो तो साइड वेज खुले तो ले सकते हो, और डाउन साइड की ट्रेड लेना हो तो साइड वेज खुलते ही ये सपोर्ट को ब्रेक करें, देन दोबारा से यहाँ पे रिटेस्टिंग करें, तब हम डाउन साइड की ट्रेड ले सकते हैं। ये था हमारा निफ्टी के लिए व्यू, ठीक है। अगर अब BANKNIFTY को हम देख, सॉरी फॉर डिस्टर्बिंग, बट हमारा ये KSM shorts knowledge of stock market का ही चैनल है, जिसमें सारे टेक्निकल शॉर्ट्स यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। सभी टेक्निकल शॉर्ट्स हैं। इस 15 सेकंड के शॉर्ट्स में बहुत सारा नॉलेज मिलेगा आपको, बहुत सारी strategies देखने को मिलेगी। तो प्लीज़ इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, तो आप वहाँ पे क्लिक करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। लें BANKNIFTY को अगर यहाँ पे वन आवर्स के टाइम फ्रेम पे देखा जाए तो BANKNIFTY में भी वही चीज़ हुई है, पर BANKNIFTY कुछ ज़्यादा वीक है निफ्टी से। आप देख सकते हो इस मूव की पूरी रिट्रेसमेंट कर दी है इसने, हंड्रेड परसेंट रिट्रेसमेंट हो चुका है। तो ये दिखाता है कि BANKNIFTY बहुत ज़्यादा वीक है। यहाँ पर क्या हुआ है, BANKNIFTY ओपन तो हुआ बट इसी छोटे से एरिए में सस्टेंस करता रहा। आप देख सकते हैं, मैं आपको एक ट्रायंगल बना के दिखा देता हूँ, इस ट्रायंगल कि इस छोटे से एरिए में सस्टेंस करता रहा। इतने एरिया में BANKNIFTY ने अपना टाइम गुजार दिया, कोई अप ट्रेंड ना दिखाया ना डाउन ट्रेंड दिखाया। अब इसको वन आवर्स के टाइम फ्रेम पे, अब यहाँ पर लास्ट की दो कैंडल आप देख रहे होगे, जो एक शूटिंग स्टार है, पिन बार कैंडल है शूटिंग स्टार, जो कि साफ बेयरिश इंडिकेशन देती है हमें डाउन साइड का। उसके बाद फिर एक कंफर्मेशन कैंडल भी जनरेट हुई है। अगर कल इसी टाइम पे इस पॉइंट के नीचे, मतलब three seven double two five के नीचे अगर हमें शॉर्ट का अपॉर्चुनिटी मिलता है, कैसे मिलेगा? मार्केट जब साइड वेज खुलेगा तब तो हम शॉर्ट कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा और समझने के लिए पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे देख लेते हैं, क्योंकि हमें यहाँ पे intraday करना है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हो, ये ट्रेंड इसी सपोर्ट का, जो ये देखो यहाँ पर रेजिस्टेंस बन रहा था, अब सपोर्ट ले रहा है। अगर ये सपोर्ट ब्रेक करता है और ये ट्रेंड लाइन जो यहाँ पे ड्रॉ हो रही है, आप देख सकते हैं इसी ट्रेंड लाइन का सपोर्ट लेते हुए अप साइड की ओर जा रहा था। अगर यहाँ ब्रेक करके एक रीटेस्टिंग लेके दोबारा से अप साइड की ओर जाता है, मैं आपको एक मिनट बना के बता देता हूँ, यहाँ पर ये थोड़ा सपोर्ट ले रहा है। अगर ये इसको इस तरीके से ब्रेक करके ऐसी रिटेस्टिंग करता है तो हम दोबारा से डाउन साइड का मोमेंटम देख सकते हैं, ठीक है। अगर ये इस ट्रेंड लाइन को ब्रेक करके दोबारा रिटेस्ट करता है तो, तो दोबारा से हम यहाँ पे शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी बना सकते हैं, क्योंकि BANKNIFTY अभी भी वीक है। अगर हमें अप साइड की ओर जाना है तो इस लेवल का, जो ये छोटा सा लेवल आपको दिख रहा है, इस लेवल का ब्रेक होने का वेट करेंगे, मार्केट साइडवेज खुले। अगर आज की तरह गैप डाउन या गैप अप खुल जाता है तो हमें करंट टाइम पे strategy बनानी होगी। इस लेवल के ब्रेक होने के बाद हम यहाँ पर मार्केट साइडवेज खुले, यहाँ से ये अपना लास्ट का स्विंग तोड़े, तब हम यहाँ पर अप साइड का मोमेंटम देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा ऊपर तक का हमें टारगेट देखने को मिल सकता है। तो आई होप दोस्तों आपको समझ में आया होगा वीडियो। वीडियो कैसा लगा, समझ में आया, नॉलेजेबल लगा। ये सारा टेक्निकल है, market trend line, support, resistance, इस तरीके से हम टेक्निकल एनालिसिस कर सकते हैं कि मार्केट क्या कर सकता है, मार्केट क्या करेगा ये किसी को नहीं पता, हम सिर्फ एनालाइज कर सकते हैं कि मार्केट क्या कर सकता है। तो मैंने अपना एनालिसिस आपके साथ शेयर किया है, पिछले भी दो तीन दिन से जो आपको एनालिसिस शेयर कर रहा हूँ सेम वैसा ही होता आ रहा है। बाकी प्रेजेंट टाइम पे करंट मार्केट जब चलता है, एग्जैक्ट जो मैं बताता हूँ ज़रूरी नहीं कि वैसा ही हो, कुछ थोड़ा सा उन्नीस बीस होता है। तो आपको अपना माइंड उस टाइम पे एक्टिव रखना है कि हम वहाँ पे करंट डिसीजन लेके क्या कर सकते हैं। जैसे कि आज मार्केट गैप डाउन खुला, बट आप देखोगे नीचे से रिजेक्शन लेने के बाद एक काफ़ी अच्छी खासी रिकवरी है। अगर ये रैली भी आपने नहीं ले पाए, जैसा कि निफ्टी में मैंने बताया आपको पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पे कितना अच्छा पैटर्न बना था कि गैप डाउन खुलने के बाद आपने ये रैली मिस कर दी डर के मारे कि दोबारा नीचे जाएगा, और आया भी, ठीक है। जब ये इस, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया और दोबारा रिटेस्टिंग की तो आप देख सकते हो दोबारा से आपको यहाँ पे एक दस पॉइंट का स्टॉप लॉस लेके आपने सत्रह चार सौ छत्तीस से सत्रह चार सौ मतलब छत्तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस लिया और आपने सत्रह पाँच सौ पचपन मतलब चालीस से पैंतालीस पॉइंट का यहाँ पर ट्रेड ले लिया, मतलब वन एस टू टू के समथिंग आपका टारगेट कंप्लीट हो चुका है। तो आई होप दोस्तों आपको वीडियो समझ में आया होगा, टेक्निकल रहा हो, पूरा अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा और हमारे channel knowledge of stock market को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद।